दोस्तों ये वीडियो आप लोग लिए काफी ज़ादा इंपोर्टेंट हो सकती है अगर आप एक घर की गंसेशन करा रहे हैं क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको कुछ प्रैक्टिकल चीजे बताने वाला हूँ कुछ ऐसी गलती के बारे में भी दिखाऊँगा बताऊँगा जो आपको कभी भी अपनी घर में नहीं करनी है और उससे काफी बड़ा नुकसान भी आपको हो सकता है कुछ मैं आपको टिप्स भी दूंगा इस वीडियो में ताकि आप अपने घर में उसको यूज़ करके काफ सारी वीडियो डलें तो उनको भी आप देख सकते हैं साथ ही हमने उनके प्रेडिस पर बना रखी है तो यहाँ पर मैं अगर जो बात करने वाला हूँ जो आपने देखे हूँ कि जम अपने घर में पाइप प्रोवाइट करते हैं जैसे कि रेंबाटर पाइप हो गया आपका यह टोइलेट वातरूं का पाइप हो गया तो उसको आना हमें इलेट और आउलेट के परपस से यूज़ करना होता है कि जो पाइप आ रहा है वो उससे पानी कैसे जाएगा और पानी आएगा कैसे ठीक है जाना और आना आउटलेट इनलेट यह सारी चीज़ें में ध्यान रखनी होती है लेकि उनकी प्लेसिंग भी हमें ध्यान में लेके चलना होता है कि हम कैसे उसको प्रोवाइट कर रहे है तो जैसे कि आप सामने एक वाल प्रोवाइट के गए है अब यह जो प्रोवाइट करने के पीछे आप जो देखोगे मोटिप यह है कि एक ही जगा पर इन्होंने पाइप दे दिया लेकिन जिस तरीके से इन्होंने थूरूआउट निकाला है बीम को कट करके जैसे आप देख रहे हैं एक तो होता है कि बी प्रोवाइट करेगा तो जो हम अगर बात करें नॉर्मली बीम अगर इस तरीके से पूरा प्रोवाइट कर देते तो जो उसकी लोड केरिंग कैपैसिटी होती है और यहसे कि आप देखते हैं घर में कोई बुका माता है तो उस कंडिशन में क्योंता है कि जो इस तरीके से जो कंटिनीस बीम आ रहा था पीछे से उसमें आपने एक ऐसा कट दे दिया है जिससे आपकी स्ट्रेंड काफी जादा कमजर हो चुकी है जैसे कि आप देख रहे ह तो इसमें कोई किसी तरह का जॉइंट नहीं है तो वहां पर आपको इतनी जादा दिक्कत नहीं होगी अब यहां पर एक चीज़ दोर बताऊंगा कुछ लोग कहेंगी कि पाइप हम फिर किस तरीके से लेके जाएं देखो पाइप आप लेके जा सकते हैं यह जो कॉर कटिं और इस तरह की हरकत में तो बहुत जादा जमीर आसमान का अंतर है देखो क्या होता है कि अब आप कहेंगे कि तीन पाइप हम कैसे एक साथ लेके जा सकते हैं ऐसा नहीं है आप जब पाइप की मोटाई रखते हैं यह चार इंची है तीन इंची है छे इंची है यह उसके आप रखना चाहें तो रख सकते हैं लेकिन फिर वो अगर आपकी चार इंची मोटा यह चेंची पाइप होता तो फिर उसकी दिस्टेंट और ज्यादा बढ़ जाएगी लेकिन आप एक ही जगा पे काफी सारे पाइप देते हैं तो उस कंडिशन में क्या होता है कि काफी ज पूरा ही खतम हो गया तो मैं आपको बताने वाला हूं अगर आप भी अपने घर के जीने के नीचे दर्वाजा देना चाहरे हैं तो आपको ऐसी कौन सी जरूरी बाते हैं जो धियान में रखनी है कि कुछ लोग दर्वाजा देते तो हैं बट कुछ ना कुछ गलती कर देते हैं वह गलती क्या करते मैं आप से इस वीडियो में डिसकस करूंगा और कहीं न कहीं उनसे नुकसान भी हमें आगी चलके होता है तो इक लिए होता है कि सबसे पहले तो दुखो आपको यह जानना जरूरी होता है कि आप अपने घर में जो जीना दे रहे हैं वह किस टाइप कजीना है यानि कि जो स्टेर केस होते हैं जैसे कि आप यहां जो देख पा रहे हैं यहां पर डॉग लग स्टेर केस है इसमें क्या होता है कि आपके एक फ्लाइट होती है जिस पर हमारी पैरिया होती है और वह कनेक्ट होती है एक लेंडिंग में और दूसरी फ्लाइट होत जाते हैं। जो चटेर क 나서 देखने में और भी जी जीने होता है यहां पर यह जुआ से पहले को देखो किषब होता है जैसे किमaya का इनकलाइंट होता है kepada 22 जो minimum degree होती है slope देने की तो वो 26 degree होती है इससे कम आप कभी मत देना और जो maximum होती है वो 45 degree पर होती है अगर हम normal की बात करें तो 35 degree तक आप अपने जीने को तिर्चा लेके जा सकते हैं तो यह चीजे आप जरूर ध्यान रखें अब यहां पर हम बात कर लेते हैं कि भी सबसे पह हमारी total slab की हाइट है यानि कि मान लीजे 12 से 14 फिट के आसपा जाता लोगवाज घरों की छट की हाइट होती हो रखते हैं तो मान लीजे 14 फिट है या 12 फिट है जो भी रहेगी उसका हाफ कर लो तो वो हमारी minimum हाइट है इससे कम आपको नहीं रखनी है अगर मैं बात करूं क कि आप एक normal हाइट कितनी रख सकते हैं या दोस्तों कुछ लोग क्या करते हैं कि जीने के नीचे जो दर्वाजा दे रहे हैं वो थोड़ी हाइट पे जादा रखते हैं तो nominal क्या रहेगी मैं कहूंगा कि आप 7 फिट की हाइट जो जीने की रहती है वो landing की सोरी वो रख सकते हैं क्योंकि दर्वाजा भी एक जो standard होता है उसकी हाइट 7 फिट ही होती है बट यहाँ पर आप सोचो कि 8 फिट के दर्वाजा रख दें कुछ लोग रखते हैं मैंने साइडों पर देखा कि 8 फिट की हाइट पर वो क्या करते हैं दर्वाजे को रख देते हैं उसकी हाइट फिर जो क्या होता है रहा स्टेब केस को फिर वो चल्ले में घुड़ी वोगते हं काफी ज्यादा लगता है तो यह चीज़ ध्यान रखना कि आपको स्टेर केस के रवाजा देने तो ज्यादा हाइट भी आपको नहीं कहा है तो और वीडियो को लाइक जरूस कर देना ठैंक यू